हिसार के गांव स्याहड़वा में किसान जयपाल के शव को भी आज सेना और एनडीआरएफ के जवानों द्वारा कड़ी मशक्कत के बाद निकाल लिया गया। गौरतलब है कि गांव स्याहड़वा में रविवार को खेतों में बने कुएं में मिट्टी दरकने से दो किसान मिट्टी में दब गए थे, जिसमें से किसान जगदीश के शव को कल निकाल लिया गया था। हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा ने इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर गहन शोक व्यक्त किया है। उन्होंने प्रशासनिक अधिकारियों को दोनों मृतकों के परिजनों को मुख्यमंत्री किसान एवं खेतीहर मजदूर जीवन सुरक्षा योजना के तहत पाँच पाँच लाख रुपए की राशि मुहैया करवाने के निर्देश दिए हैं।